हेलो फ्रेंड, एलएलजी यानी ले लो ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और हम यहाँ बात करेंगे insta flexi cash यानी overdraft लोन की। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो समय को न गंवाते हुए हम आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं। तो insta flexi cash क्या होता है, कौन सा बैंक इसको प्रोवाइड करता है, इसको अवेल कैसे करते हैं, दूसरा इसमें अच्छाइयाँ क्या हैं और इसके ड्रॉबैक्स क्या हैं, हम आपको इसमें बताएंगे। तो हम सबसे पहले ये बताना चाहेंगे कि ये कौन सा बैंक प्रोवाइड करता है। तो ये इसकी फैसिलिटी जो है वो ICICI bank ने स्टार्ट की है। जो भी उनके यहाँ सैलरीड अकाउंट है या जिनकी सैलरी ICICI bank में आती है, ये केवल उन्हीं के लिए फैसिलिटी है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आप insta flexi cash की फैसिलिटी ले सकते हैं? तो आप आई मोबाइल का अगर इस्तेमाल करते हैं या नेट बैंकिंग का इस्तेमाल,
तो आप उसमें जाकर लॉगिन करिए। लॉगिन करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा पेज आएगा, उसमें ऑफ़र जहाँ पर लिखा है आप उस आइकन पे क्लिक करिए जाकर। उस आइकन पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक नया पेज ओपन होगा और ये इस तरह का कुछ पेज ओपन होगा। उसमें डिफरेंट डिफरेंट आइकन्स आ रहे होंगे, जैसे क्रेडिट कार्ड अपग्रेड का, कार लोन का। तो आपको insta flexi cash का जो आइकन होगा उस पर जाकर क्लिक करना है और गेट इट नाउ पर क्लिक कर देंगे। गेट इट नाउ क्लिक करने के बाद आपको आपका आगे जो भी प्रोसेस होगा उसमें कर दीजिएगा, जिससे आपका एक नया करंट अकाउंट ओपन हो जाएगा और उसमें जितने भी आपको पैसे चाहिए वो उसमें ट्रांसफ़र हो जाएंगे। इस करंट अकाउंट में जाके या insta flexi cash account में जाके दोनों एक ही हैं, आप अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं। और जैसे ही आप अपना बैलेंस चेक कर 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 लेंगे तो उसके आगे की प्रोसेस ये है कि आपको पैसा जो है अपने करंट अकाउंट या insta flexi cash account से आपको सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र करना होगा, तभी आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे।
तो हमारा करंट अकाउंट या insta flexi cash account open हो गया, जिसमें हमें बैलेंस भी दिखा रहा है। अब बात आती है कि हम इसका इस्तेमाल कैसे करें। तो एक जो बहुत ज़रूरी बात है मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसका इस्तेमाल आप तभी कर सकते हैं जब आपके सेविंग अकाउंट में आपका बैलेंस ज़ीरो हो जाए। तो इसके लिए अगर आपके अकाउंट में अगर कुछ भी पैसे हैं तो आप इस insta flexi लोन का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपको पहले तो अपना सेविंग अकाउंट
खाली करना पड़ेगा, मतलब उसमें बैलेंस ज़ीरो करना पड़ेगा। उसके बाद आप जो करंट अकाउंट या insta flexi loan account open हुआ है उससे आप अपने सेविंग अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पर ये अजीब सा लगा कि आप एक इंस्टा फ्लेक्सी लोन लिए हैं और आप उसका इस्तेमाल तभी कर सकते हैं जब आपके पास सेविंग अकाउंट में पैसे नहीं होते हैं। सेविंग अकाउंट में बैलेंस ज़ीरो होने के बाद ही आप जो है insta flexi cash को जो है अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके पीछे बैंक का तर्क ये है कि insta flexi cash हमने केवल इसलिए बनाया है क्योंकि जैसे कभी-कभी आपको होता है कि आपको इंस्टेंट मनी की ज़रूरत पड़ती है तो आप उसको इस्तेमाल करते हैं। जैसे कहीं पर किसी को देना है या कुछ है और आपके पास कोई पैसे नहीं रह जाते, तो उस उस उसके आगे क्या होता है कि जब आपके अकाउंट में बैलेंस ज़ीरो होता है और उसके दो चार दिन या दस दिन या पंद्रह दिन में आपके पास पैसे का कोई इंतज़ाम नहीं होता, आपकी ईएमआई कटनी होती है या आपको आपके अपने खर्चे होते हैं, तो ऐसे जगह पर आप इस कैश का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात आती है कि insta flexi cash को अवेल करने के लिए कितना प्रोसेसिंग फ़ीस होता है। तो जो बैंक ने इसके लिए डिसाइड किया है वो उन्नीस सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी यानी अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तेईस तेईस सौ पचास रुपये के करीब जो है ये आपको पे करना होता है। ये आपको कैश नहीं पे करना होता है, ये आपके सेविंग अकाउंट से ही पैसे करंट अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, जिसको इन्होंने नाम दिया है ऑटो स्वैप्ट। तो और इस ये insta flexi cash जो होता है इसका ड्यूरेशन बारह महीने के लिए होता है। बारह महीने के बाद भी अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको फिर से ऑटो रिन्यू करना पड़ेगा और उन्नीस सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी यानी लगभग साढ़े तेईस सौ रुपये जो है आपको फिर से ऑटो स्वेप्ट अपने सेविंग अकाउंट से कराना पड़ेगा।
रही बात insta flexi cash पे इंटरेस्ट कितना लगता है, तो बैंक ने जो डिसाइड किया है इस पे एनुअली बारह से लेके चौदह परसेंट का ब्याज लगता है। और इसमें अच्छी बात यह है कि अगर आपके insta flexi cash या करंट अकाउंट में एक लाख रुपए हैं और आपको दस हज़ार रुपए की ही ज़रूरत है, तो आप अपने करंट अकाउंट से यानी insta flexi cash account से केवल दस हज़ार रुपये पे करिए और आपको जितने दिन के लिए दस हज़ार रुपये की वो ज़रूरत है उतने दिन ही उसका इस्तेमाल करिए। उसके बाद उसको जो है पे कर दीजिए, तो केवल उतने दिन का ही आप पे ब्याज बारह से लेके चौदह परसेंट के हिसाब से लगेगा।
अगर आपको insta flexi cash की ज़रूरत नहीं है और आप इसको क्लोज़ करना चाहते हैं तो इसमें कोई भी प्री क्लोज़र चार्जेस नहीं है। आप ऑनलाइन जाके ही या थ्रू कस्टमर केयर इसको जाके इसको क्लोज़ करा सकते हैं, जिस पर कोई चार्ज नहीं है। आ, इसमें पहले से ही इन्होंने लगभग साढ़े तेईस सौ रुपये ले लिया है तो मुझे नहीं लगता कि आ, कोई भी प्री क्लोज़र चार्जेस इनको लगाना चाहिए था। इन्होंने तो ऑलरेडी ले ही रखा है, तो प्री क्लोज़र चार्जेस इस पर कुछ नहीं है। और इसी तरह का वीडियो जो है आपको अगर आगे देखने हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.